थाना बेहटा गोकुल क्षेत्र के आठदानपुर में उस समय अफरा तफरी मच गई जब गन्ने के खेत में ऊंची ऊंची लपटें देखी गई। इस बात की सूचना खेत मालिक शिव कुमार, ललित और कमलेश को जैसे ही मिली, वह आनन फानन में अपने खेत पर पहुंचकर आग को बुझाने का काम करने लगे। काफी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया। वीओ लेकिन तब तक 15 से 20 बीघा गन्ने की फसल जलकर राख हो चुकी थी। किसान हताश होकर अपने खेत में ही बैठकर भगवान से दुआ मांगने लगे कि तैयार खड़ी फसल पर बड़ी ही उम्मीदें लगाए किसान बैठे हुए थे। तभी इस घटना ने किसान के सारे अरमान किसानों ने आग लगने के कारण की जानकारी शुरू की तो गांव के ही लोगों द्वारा बताया गया कि अमरपुरवा के रहने वाले रामबाबू पुत्र छोट कोनू व दिनेश और दिनेश की पत्नी द्वारा खेत में आग लगाई गई, जिसको लेकर खेत मालिक कमलेश ने बताया कि प्रत्यक्षदर्शियों द्वारा बताए गए लोगों के खिलाफ संबंधित थाना बेहटा गोकुल में शिकायत कर दी गई है। हरदोई से अखिलेश सिंह की रिपोर्ट।
आपका आपका क्या नाम है और कहाँ के रहने वाले हो? आपके खेत में क्या घटना हुई?
हम हमारा नाम कौशल कुमार सिंह है। आठ दानपुर के रहने वाले हैं। गन्ने के खेत में पूर्वा के लोगों ने आग लगाई है। इसकी शिकायत बेहटा गोकुल में एफआईआर दर्ज करवा दी
कितने बीघे?
और पंद्रह बीस बीघे आग लगी है।
और खेत में क्या घटना हुई?
हमारा नाम कमलेश कुमार सिंह, कमलेश सिंह है। हमारे खेत में गन्ना खड़ा था। गन्ने में जिसमें आग लगा दी पूर्वा के लोगों ने <clears throat> करीब पंद्रह बीस बीघे में अब सब बर्बाद हो गया है।
इसकी शिकायत?
इसकी शिकायत हम थाना बेहटा गोकुल में एफआईआर कराए हैं।